Application Quota Limit Reach ये एक ऐसा error है जिससे हर HyperOS यूजर परेशान है। आपको मालूम ही चूंगा कि HyperOS में आपको bootloader unlock करने के लिए आपको mi community app पे परमिशन लेना पड़ता, लेकिन जैसे आप परमिशन के लिए अप्लाई करते तो यहाँ पे टट्टी आपको मिलती Application Quota Limit Reach की। यूट्यूब पे आप पूरा छान मार लिए, आपको सिर्फ इतना पता चला कि रीजन चेंज करने से ये error fix हो जाता। हाँ, रीजन चेंज करने से ये error fix हो जाता, लेकिन कुछ लिमिटेड डिवाइस में ये error fix होता। अब कुछ ऐसे डिवाइस रहते जिसमें आप रीजन चेंज कर लो, कुछ भी कर लो, लेकिन ये error fix नहीं होता। डेली आपको सेम error मिलता। मेरे पास भी HyperOS का डिवाइस है, मैं भी mi community पे परमिशन के लिए अप्लाई करा, पंद्रह दिन तक मैं अप्लाई करा, पंद्रह दिन मेरे को सेम error मिला, मेरे को परमिशन नहीं मिली। लास्ट में मैं बोला अपने को परमिशन मिलती नहीं, अपन अप्लाई करना नहीं। उसके बाद मैं mi community app को छोड़ के कोई अल्टरनेट मेथड के ऊपर रिसर्च करा। मेरे पास यहाँ पे कुछ मेथड्स है लाइक mi flash tool जो कि एंड्रॉइड के लिए है, उसमें बाईपास का ऑप्शन है, तो उस बाईपास के ऑप्शन को यहाँ पे अपन देखेंगे। होल प्रोसेस बताता हूँ कि कैसे आपको करना रहता। और एक दूसरा मेथड मेरे पास है जो कि PC का मेथड है, PC से भी अपन देखेंगे कि आप इसको कैसा बाईपास कर सकते हैं। मेरा रिकमेंडेशन ये है कि आप दोनों भी मेथड्स को यहाँ पे करो। अगर पहले वाले मेथड से आपको error मिल रहा नहीं हो रहा मेथड, तो आप दूसरे वाले मेथड पे which is PC का जो मेथड है उसको करो। दोनों में से कोई ना एक मेथड तो वर्क कर जाएगा मेरे ओपिनियन में। अगर आपका लक अच्छा रहा तो मेथड वर्क कर जाएगा। सबसे पहले अपन यहाँ पे विदाउट PC का जो मेथड है which is Mi flash tool office file का जो टूल है उसको यहाँ पे अपन यूज करेंगे। बाईपास मेथड को यहाँ पे अपन करेंगे। इतना बोलता हूँ वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप नको करो। अगर आप इस वीडियो को दस सेकंड भी स्किप कर दिए तो आपका बहुत बड़ा लॉस हो जाता। कहीं को बोले तो मैं ये वीडियो बहुत रिसर्च करके बना रहा हूँ, एकदम भारी रिसर्च मैं करा। आप मेरे सब्सक्राइबर से पूछ सकते हैं कितने दिनों से मैं उन लोग को बोल रहा हूँ कि इस वीडियो पे काम कर रहा हूँ, वीडियो आएगी। जो कुछ भी मैं रिसर्च करा फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंडिंग सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। मैं यहाँ पे अपने डिवाइस के स्पेक्स आपको बता दूँ। देख सकते हैं इसमें HyperOS इंस्टॉल्ड है। HyperOS का 1.0.7 इंडियन वर्जन इसमें इंस्टॉल्ड है और ये Android 14 पे रन कर रहा। यहाँ पे अपन ओएस वर्जन पे तीन चार बार टैप कर देंगे, यहाँ पे बैक आ जाएंगे। थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद एडिशनल सेटिंग्स पे आएंगे, developer ऑप्शन पे आ जाएंगे। यहाँ पे मी अनलॉक स्टेटस पे देख सकते हैं मेरे डिवाइस का bootloader अभी लॉक्ड है। यहाँ पे अपन ऐड अकाउंट एंड डिवाइस के ऑप्शन पे टैप करेंगे, देख सकते हैं अभी ये ऐड नहीं हो रहा। सेम error मेरे को मिल रहा, could not verify. और कभी कभी यहाँ पे mi community पे जाके परमिशन लेना, ये भी error मेरे को फेस करने को मिला। यहाँ पे मेरे पास दो डिवाइसेस है, एक अपना Redmi Note 10 Pro और दूसरा अपना Redmi 11 Prime। Redmi 11 Prime में HyperOS इंस्टॉल्ड है और इस डिवाइस का bootloader लॉक है। और अपन Redmi Note 10 Pro को एज ए PC use करेंगे। जिस डिवाइस में HyperOS इंस्टॉल्ड है उस डिवाइस को थोड़ी देर के लिए साइड में रख दो। यहाँ पे अपन अपने PC डिवाइस पे चलेंगे। इसमें आपको कुछ फाइल्स को और कुछ एप्लीकेशंस को इंस्टॉल करना है। यहाँ पे मैं फाइल मैनेजर को ओपन कर लेता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे दो ऐप्स है मेरे पास, एक है Termux का ऐप, दूसरा है Termux का एपीआई। दोनों ऐप्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाता है। यहाँ पे सबसे पहले मैं Termux app को इंस्टॉल कर लेता हूँ जल्दी जल्दी। उसके बाद यहाँ पे अपन Termux API को इंस्टॉल कर लेंगे। दोनों भी ऐप इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे अपन एक बार Termux को लॉन्च कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको एक वेबसाइट का लिंक दे रहा हूँ। क्रोम ब्राउजर में आ जाता हूँ मैं। देख सकते हैं यहाँ पे MI टूल का वेबसाइट है, ये ऑफिसी फाइव एल का गिटहब का प्रोफाइल है। इस वेबसाइट पे आपको आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद स्क्रॉल करो, यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं दो कमांड्स आपको मिल रहे हैं, एक Termux सेटअप स्टोरेज का कमांड है और एक यूआरएल है। दोनों भी कमांड्स को आपको Termux में एग्जीक्यूट करना पड़ता है। सबसे पहला वाला कमांड यहाँ पे अपन Termux में एग्जीक्यूट कर देंगे। देख सकते हैं यहाँ पे अपने को परमिशन मांग रहा था, यहाँ पे मैं वाई टाइप करके एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पे आपको टर्मक्स को फ़ाइल एक्सेस की परमिशन ग्रांट करना पड़ता। देख सकते हैं यहाँ पे मैं ग्रांट कर दिया। अगर ये कमांड आपके पास रन नहीं कर रही, टर्मक्स के ऐप इन्फो में आ जाओ, यहाँ पे ऐप परमिशन वाले सेक्शन पे आओ, यहाँ पे आपको फाइल्स एंड मीडिया का जो परमिशन है वो आपको अलाउ कर देना है। तो यहाँ पे अपना पहला कमांड सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो गया। अपन चलेंगे अब अपने दूसरे वाले कमांड पे। इसको यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ। अपन यहाँ पे टर्मक्स में आके इसको पेस्ट कर देंगे। अब यहाँ पे डाउनलोड करता बैकएंड से फाइल्स आपके डिवाइस में लेके आता, थोड़ा सा आपको उधर वेट करना है, डिपेंड करता है आपके इंटरनेट की स्पीड के ऊपर। यहाँ पे प्रोसेस हंड्रेड परसेंट होने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे एम आई टूल करके यहाँ पे लिखा हुआ है नीचे, तो आपको इधर एम आई टूल टाइप करना पड़ता, सब कुछ स्मॉल में रहना चाहिए। यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ एम आई टूल। देख सकते हैं यहाँ पे आपके पास इतने सारे ऑप्शंस मिल जा रहे हैं, boot loader unlock, flash fast boot ROM, इतने सारे ऑप्शन से अपने को यहाँ पे बाईपास करना है। तो यहाँ पे अपन फोर टाइप करके एंटर कर देंगे। यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन आपको मिल रहे हैं। सबसे पहला वाला ऑप्शन यहाँ पे बाईपास रिस्ट्रिक्शन का है। यहाँ पे आप एरर भी नीचे पढ़ सकते हैं, can't add more accounts to this SIM card. अगर आपके पास ये एरर आ रहा तो आप इस वाले चॉइस को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। दूसरा जो ऑप्शन है which is bypass HyperOS restriction, could not add, please go to M I community to apply for authorization and try again. अगर ये एरर आपको मिल रहा तो आप सेकंड वाले ऑप्शन पे जा सकते हैं। अगर आपको दोनों भी एरर मिल रहे हैं तो आप थर्ड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन मैं सेलेक्ट करता हूँ which is M I community का एरर मेरे को मिल रहा है इधर। तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ रहा check if device is connected in normal mode. आपको अपने HyperOS वाले डिवाइस पे चलना है। यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग्स करना है। अब वो क्या क्या है मैं आपको बता दूं। यहाँ पे आप एडिशनल सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे आ जाओ, यहाँ पे developer ऑप्शन पे आ जाओ। यहाँ पे देख सकते हैं यूएसबी डिबगिंग का ऑप्शन है, ये इनेबल रहना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये इनेबल नहीं रहेगा तो यहाँ पे बाईपास मेथड वर्क नहीं करता। मेक श्योर कर लेना कि ये इनेबल रहना चाहिए। ये इनेबल करने के बाद यहाँ पे अपन अपने डिवाइस को कनेक्ट करेंगे। यहाँ पे मैं type C to type C cable use कर रहा हूँ अपने डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए। जैसे आप कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं Termux एपीआई का पॉपअप आपको मिल रहा, तो इसको आप यहाँ पे ओके पे टैप कर देना। यहाँ पे दूसरे डिवाइस पे देख सकते हैं अलाउ यूएसबी डिबगिंग का पॉपअप आपको मिल रहा, यहाँ पे आप ओके पे टैप कर दो। उसके बाद आपके पीसी डिवाइस में developer ऑप्शन ऑटोमेटिक ओपन होता, आप देख सकते हैं। आपको मेक श्योर करना है यहाँ पे आपको वाईफाई को ऑफ करना है, आपको मोबाइल डेटा को ऑन करना है। मोबाइल डेटा को ऑन करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करो, यहाँ पे एम आई अनलॉक स्टेटस पे आ जाओ और एग्री पे टैप करके यहाँ पे आप ऐड अकाउंट एंड डिवाइस के ऑप्शन पे टैप करके देखो। तो यहाँ पे देख सकते हैं preparing to add account and device. तो यहाँ पे अपने पीसी डिवाइस पे आप देख सकते हैं अपने को एक एरर मिला, data decryption failed, please downgrade setting app. इन्हें बोल रहा कि जो डेटा का डिक्रिप्शन है वो फेल्ड होगा। जो आपका सेटिंग ऐप रहता, जो HyperOS में रहता, उसको आपको डाउनग्रेड करना पड़ता, तभी आप अपने डिवाइस का bootloader unlock कर सकते हैं। जैसा आपका सेटिंग्स का ऐप यहाँ पे डाउनग्रेड हुआ, उसके बाद यहाँ पे आप एम आई अकाउंट को मी अनलॉक स्टेटस पे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे नीचे आपको यूआरएल भी मिल जा रहा। अगर आप इस वाले यूआरएल को अपने क्रोम ब्राउजर या फिर कौन से भी ब्राउजर में पेस्ट करेंगे तो वहां पे आपको सेटिंग्स का एपीके फाइल मिल जाता। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैं ब्राउजर में आ जाता हूँ। यहाँ पे अपन लिंक को पेस्ट करेंगे। जैसा अपन यहाँ पे इस वेबसाइट को ओपन करते देख सकते हैं यहाँ पे ऑटोमेटिक डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाती। यहाँ पे settings dot A P K dot zip file यहाँ पे आपके डिवाइस पे डाउनलोड होती। डाउनलोड होने के बाद इसको अपन एक्सट्रैक्ट करेंगे जल्दी जल्दी। एक्सट्रैक्ट करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे settings dot A P K file अपने को मिल जा रही। इसको अपन इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपना जो settings dot A P K file है वो इंस्टॉल नहीं हो रहा। अब ये जो सेटिंग्स का ऐप है ये कुछ डिवाइसेस में इंस्टॉल हो जाता और कुछ डिवाइस में इंस्टॉल नहीं होता। जैसा कि आप मेरे डिवाइस में देख सकते हैं इंस्टॉल नहीं हो रहा। मैं बहुत ट्राई किया, बहुत मैं इसके ऊपर रिसर्च करा क्यों इंस्टॉल नहीं हो रहा, लेकिन मेरे को यहाँ पे फिक्स नहीं मिला। मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी मैं एक पोस्ट डाला था कि इसके ऊपर ये मेरे को error मिल रहा है, इसका कोई सोल्यूशन है, कोई बता सकते क्या? कुछ लोगों ने मेरे को सजेशन दिए, मैं सब कुछ ट्राई कर लिया लेकिन ये error fix नहीं हुआ। और मैं इसके developer से भी बात करा, मेरे को जो सेटिंग्स का ऐप है वो नहीं मिल रहा था, तो developer ने खुद मेरे को रिप्लाई दिया और वो मेरे को मेरे डिवाइस का सेटिंग्स का ऐप मेरे को क्रिएट करके दिया। उसको भी मैं इंस्टॉल करा, सेम error मेरे को मिला वहाँ पे भी। उसके बाद फाइनली कंक्लूजन आप देख सकते हैं यहाँ पे। अगर ये सेटिंग्स का ऐप आपके डिवाइस में इंस्टॉल हो गया तो you are good to go, आप यहाँ पे प्रोसेस को आगे कर सकते हैं। अगर नहीं हो रहा है तो आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है which is M I community app. आपको वहां जाके परमिशन को लेना पड़ता है, उसके बाद यहाँ पे आप bootloader को अनलॉक कर सकते हैं। मेरे पे देख सकते हैं यहाँ पे सेटिंग्स का ऐप इंस्टॉल नहीं हो रहा, लेकिन मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ आगे का प्रोसेस आपको क्या क्या करना है। अगर आपके डिवाइस में सेटिंग्स डॉट एपीके इंस्टॉल हो गया तो आपको वापस से प्रोसेस करना है जो अपन एम आई टूल पे करे थे। अपन जो कमांड को एग्जीक्यूट करके बाईपास वाले ऑप्शन पे आ गए थे, आपको भी वैसे ही आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद सेकंड वाले ऑप्शन पे टैप करके आपको वापस से प्रोसेस को करना है। वापस से आप यहाँ पे ऐड अकाउंट एंड डिवाइस करेंगे। पहली बार करने पे सक्सेस नहीं होता, आपको कुछ error मिल सकता, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ये वाला error आपको मिल सकता, कुछ दूसरा error भी आपको मिल सकता। आपको error मिलने के बाद भी वापस से आपको ट्राई करते जाना है। जैसा आपका अकाउंट यहाँ पे बाइंड हो गया आपके डिवाइस से, तो आप अपने डिवाइस का bootloader इजीली अनलॉक कर सकते हैं। जो अपन एम आई फ्लैश टूल को लॉन्च करे थे, स्टार्टिंग में यहाँ पे bootloader unlock का ऑप्शन था, तो उस ऑप्शन पे जाके आप आपके डिवाइस का bootloader इजीली अनलॉक कर सकते हैं। वैसे अगर आपको नहीं पता कि कैसा करना तो इस वाली video को आप देख लो, आप इजीली अनलॉक कर सकते हैं। इस वाली video को अगर आप देख लेंगे तो आपको सिर्फ मेक श्योर करना है कि इस वाले video में जो मैं एम आई अनलॉक स्टेटस पे जो प्रोसेस करा उसको आपको नहीं करना है, वो प्रोसेस अपन ऑलरेडी कर लिए। ट्राई करो, आपका अकाउंट डिवाइस से बाइंड हो जाएगा। अगर नहीं हो रहा है तो PC वाला मेथड यहाँ पे ट्राई करके देखो। अब हम PC का प्रोसेस देखेंगे। यहाँ पे आपको PC से क्या कुछ करना है सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। यहाँ पे मैं आ गया अपनी PC स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको एक फाइल को डाउनलोड कर लेना है। ये फाइल का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे P H P dot zip करके ये फाइल है। सबसे पहले इसको अपन यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर लेंगे। एक्सट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पे फोल्डर देख सकते हैं आ जाता है। इस फोल्डर को अपन ओपन करेंगे। इसको अपन ओपन करते जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ फाइल्स आपको मिलते हैं। आपको यहाँ पे बाईपास डॉट सी एम डी इस वाली फाइल को सर्च कर लेना है। देख सकते हैं यहाँ पे बाईपास डॉट सी एम डी यहाँ पे लिखा हुआ है। इस पे मैं डबल टैप कर देता हूँ तो यहाँ पे आपके लैपटॉप में कमांड प्रॉम्प्ट ओपन होता। ये लॉन्च हो गया। यहाँ पे नीचे लिखा हुआ गया स्टार्टिंग एडीबी सर्वर, उसके बाद वेटिंग फॉर डिवाइसेस कनेक्शन करके यहाँ पे कमांड रन होते जा रही। कनेक्शन करने से पहले यहाँ पे आपको आपके HyperOS वाले डिवाइस पे आ जाना है। यहाँ पे आप एडिशनल सेटिंग्स पे आओ, developer ऑप्शन पे आ जाओ। इधर आने के बाद आपको मेक श्योर करना है कि जो ओ ई एम लॉकिंग वाला ऑप्शन है, ये इनेबल रहना चाहिए। और इसके बाद आपको मेक श्योर कर लेना है कि यहाँ पे यूएसबी डिबगिंग इनेबल रहना चाहिए। लास्ट सेटिंग आपको करना है, यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, थोड़ा सा आप स्क्रॉल करो नीचे। यहाँ पे देख सकते हैं आपको ऑप्शन मिल जा रहा है डिफॉल्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन, इसको आप ओपन करो। यहाँ पे आप फाइल ट्रांसफर पे इसको सेट कर दो। तो इतने सेटिंग्स आपको अपने डिवाइस में करने हैं। यहाँ पे मैं फाइल मैनेजर को ओपन कर लेता हूँ और इधर मैं जल्दी से लोकेट कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको सेटिंग्स के ऐप्स मिल जाते हैं। जो पहला वाला जो सेटिंग्स का ऐप है ये HyperOS का Android 13 के लिए है और जो नीचे जो सेटिंग्स का ऐप देख रहे हैं ये HyperOS Android 14 के लिए है। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जो भी आपके डिवाइस का एंड्रॉइड वर्जन है उस एंड्रॉइड वर्जन के हिसाब से आप सेटिंग्स के ऐप को इंस्टॉल कर लेना। मेरे डिवाइस में आपको मैं चल के बताता हूँ, देख सकते हैं मेरे डिवाइस में यहाँ पे Android 14 इंस्टॉल्ड है। तो यहाँ पे Android 14 का जो HyperOS का सेटिंग्स का ऐप है उसको मैं इंस्टॉल करता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे इंस्टॉल नहीं हो रहा है, ये सेम error मेरे को मिल रहा है। इसको इंस्टॉल करने का कुछ भी फिक्स नहीं है। अगर आपके डिवाइस में इंस्टॉल हो गया तो मैं आपको बता दूं आगे के स्टेप्स आपको क्या लेने हैं। वापिस से आप पीसी स्क्रीन पे आ जाओ तो आपको अपने डिवाइस को अब कनेक्ट करना है अपने पीसी से। सेम प्रोसेस है जैसा अपन एमआई टूल पे करे थे, सेम वैसे आपको इसमें भी करना है। जैसा आप अपने डिवाइस को कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं प्रोसेसिंग डिवाइस करके कुछ यहाँ पे कमांड रन हुआ, finding bootloader unlock bind request ये कमांड रन हुआ। उसके बाद यहाँ पे now you can bind account in the developer options. तो अब आप अपने मी अकाउंट को बाइंड कर सकते हैं आपके डिवाइस से। यहाँ पे आपको एम आई अनलॉक स्टेटस पे आ जाना है और यहाँ पे आपको ऐड अकाउंट इन डिवाइस वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। देख सकते हैं यहाँ पे मेरे को error मिल रहा है इधर। ये error का सिर्फ एक ही रीजन है, मेरे डिवाइस में सेटिंग्स डॉट एपीके इंस्टॉल नहीं है। आप आपके डिवाइस में ट्राई करो, आपको यहाँ पे इंटरनेट कनेक्शन का error मिल सकता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये एक बारी में नहीं होता, आपको इसको बार बार करते रहना पड़ता। वापिस से आप डिस्कनेक्ट करो, कनेक्ट करो, वापिस से आप करो, ट्राई करते जाओ। उसके बाद अकाउंट बाइंड हो जाता आपके डिवाइस से। कुछ ऐसा विंडो आपके पीसी में शो करता। उसके बाद आप कैसे भी आपके डिवाइस का bootloader unlock कर ले सकते हैं, चाहे आप पीसी से कर लो, लाइक एम आई अनलॉक टूल से कर लो आप, या फिर आप विदाउट पीसी वाले प्रोसेस पे भी जा सकते हैं। ये दो मेथड्स ट्राई करके देखो, अगर वर्क कर जाए तो बहुत अच्छी बात है, अगर वर्क नहीं कर रहे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मैं रिसर्च करते रहता हूँ, मे बी इन फ्यूचर कुछ ट्रिक मेरे को मिल जाए, इसलिए बोल रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस video को लाइक कर देना। मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।